अगर है अपनी सेहत से प्यार तो करें सब्सक्राइब मायवचार और बेल आइकन दबाएं हर दिन हेल्थ ट्रिप्स पाने के लिए हम compt大概 आज का हमारा एपिसेड होगा क्लेफफ पालब या फिर क्लेफ लिप के बारे में ने सुरिय ग्रहन के टाइम कुछ काटा या फिर फाडा या घर से बाहर घुमने गई तो होने वाले बच्चों को इस टैप के फटे हुए ओट या फिर फटे हुए तालू या फिर पैलट हो सकता है ऐसे कुछ भी नहीं ये पूरी गलत फहमी है आपको एक याद रखना है ये ऐसी चीज़े हजारों में होता है और उन बच्चों में ज़्यादा होता है जिनके माता-पिता किसीraftे डों को भी ऐसे फटे हुए ओट या कुछ और उन लोगों में जिनका विधीन फैमेली शादी हुए hy जैसे मामा के लड़के से शादि हुगी या फिर मामा से शादि हुगी ऐसे लोगों में भी इस टाइप के चांसिस होते हैं एसे नहीं की हर एक होगा ऐसे वेला बच्चा पर चांसिस ज्यादा बढ़ जाते हैं कि यह एक फैमिली में ऐसे वाला बच्चा पैदा हुए जिसको ओट फटा हुआ है जनम से या फिर तालू जो अंदर का पैलट रहता है वह फटा हुआ है हमको पता है कि जब हम बच्चा पैदा हुआ बच्चा मा या पिता को दिखाते हैं उनको कितना आनन्द होता है बहुत आनन्द होता है उनको जब अपना खुद का बच्चा देते हैं वैसे ही अगर फटे हुए ओट का या फटे हुए पैलेट का बच्चा पैदा हुआ तो पार्ट्स को बहुत शॉप लगता है हमने एक एक बार तो एक देखा है कि बच्चे को देखने के बाद पार्ट्स है फेंटे रूब बेहोश होके गिर गये ऐसे भी हमने देखे है क्योंकि उनको अंदाजा नहीं जाता है कि हम बच्चे को ऐसी टाप को कुछ प्रॉब्लम है एक दरने के कुछ जबरत नहीं है साइन्स ने बहुत प्रगती कित लिये और इस टाप के लगचों को हम बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर सकते हैं पीडियाट्रिक सर्जिरी डॉक्टर्स रहते हैं जो इनका सर्जिरी करके इनको ठीक करवा देते हैं क्लेफ पैलट हो या फिर लिप या ओट फटे होगे तो भी सर्जिरी कर देते हैं इसमें वेरी इंपोर्टन है कि एक पहले दिन से ही सर्जिरी महीं होती है आफ्टर बच्चा जबड़ा साब बढ़ना चाहिए उसके बाद सर्जिरी होती है तो यह जो पीरियाड होता है ब जऑ है एक दाफ बाद के बालेत है तो रजशिल उसको स्पून भीशार का बच्चों चूंभास भी यहीं प्राबलम आता है तो फीडिंग में बहुत प्राबलम होती है इस फीडिंग में प्राब्लम का सल्यूशन एक है एक तो उसको पून पीडिंग करनेutar का या फिर ऐस इस टैप का बड़ा वाला चंबच मिलता है छोटे बचों के लिए तो इससे आप फीडिंग कर सकते इसमें जादा दूद आता है तो ये पीलाने के लिए दे सकते है ये पैलेड़ा फीडिंग है क्लेफ पैलट के बच्चों में प्लीज बॉतल मत लिसकीजिए अगर अगर इस बच्चे जिनका ओट होता है कर सिफ तालू या अंदर का पैलट ही कलेफ है तो इन बच्चों में आपको ओरल अप्यूडर मिलता है या या प्लास्टिक जैसी या फाइबर की एक पैलेट के आक अब पैलेट के लिए तो इसका इससे तकलीफ हो सकती है उसको खीषणे में तकलीफ होगे यह अपलूडर जो होता है जब बच्चा दूध पीता है तभी डालने का दूध पीने के बादे निकालने का होता है तो इसको एक एंगल पे रखना चाई यह सुलिया के नहीं देन तो पीडियाट्रिक सर्जरी का इसमें बहुत इंपॉर्टन काम रहता है दूसरा पीडियाट्रिक डेंटिस का भी रहता है क्योंकि वह फिर जब बच्चे को दात आने लगेंगे तो वह दातों की केर लेते हैं अगर वह प्रॉब्लम है कुछ तो आपको सला देंगे कि क्या क करना है तो सबसे इंपॉर्टन आपको क्लेफ पैलट या क्लेफ लिप में याद रखना है प्लिस डरिये मत प्रॉपर सला लीजिए सर्जरी तो करनी ही करनी है उसमें कोई गुझायश नहीं है पीडियाट्रिक डेंटिस का भी सला लेना है ताकि बच्चे को लॉंग डुर